हाय एवरीवन, मैं Shaan Ansari आपका अपने चैनल automation fever में स्वागत करता हूं। अपनी लास्ट वीडियो में हम Regex के कुछ सिंपल पैटर्न बनाना सीख रहे थे, वहीं से आगे बढ़ते हैं। Regex 101 में मैंने कुछ वर्ड्स यहाँ पर लिखे हुए हैं और अगर आप थोड़ा गौर करो सो पहले लेटर को छोड़ के हर वर्ड के सारे लेटर सेम है। लास्ट वीडियो में हमने क्या सीखा था कि हम पैटर्न चेक करते हैं कि हमारे स्ट्रिंग में पैटर्न क्या है। तो हमारा पैटर्न क्या है कि पहला लेटर कैपिटल है, फिर U T O M A T I O N लिखा हुआ है, फिर एक कैपिटल लेटर है जो कि F A E V E R लिखा हुआ है। अब जो ये पहला हमारा करेक्टर है ये हर वर्ड के लिए अलग-अलग है, सो हम स्क्वायर ब्रैकेट में यहाँ पर रेंज दे सकते हैं। तो जैसे कि लेटर कैपिटल होना चाहिए तो हम ए हाइफन जेड दे देंगे। मतलब कोई भी वर्ड अगर ए से लगा के जेड तक कोई भी वर्ड का पहला करेक्टर है तो ये बाकी सबको मैच करेगा, ठीक है। बाकी तो ये automation fever है। सो ये जो रेंज है ए से जेड तक ही हम नहीं देते हैं। अगर मुझे पहला लेटर चाहिए कि ए से सी तक कुछ हो तो हम ए हाइफन सी दे सकते हैं, ठीक है। अगर हमें चाहिए कि के से एम तक है कोई तो के हाइफन एम दे सकते हैं। सो अपने अकॉर्डिंग आप इस रेंज को यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। अगर हम देखें तो ये बहुत ही आसान सा एक एग्जाम्पल था। इसमें क्या था कि पहले करेक्टर को छोड़ के वर्ड में जितने भी लेटर थे वो सारे सेम थे, ठीक है। तो इसका पैटर्न हमने आसानी से बना लिया। अब एक दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं। मेरे पास कुछ नेम है, मैं इनको कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर लाकर। ओके, अगर हम अब इन नेम्स को देखें सो Regex बनाने से पहले हमें सबसे पहला काम क्या करना होता है, पैटर्न की खोज करना होता है। अब पैटर्न खोजते हैं इसमें। सो अगर आप देखें हर वर्ड में क्या है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों है। फर्स्ट नेम का जो पहला करेक्टर है वो कैपिटल है, उसके बाद एक स्पेस है और उसके बाद लास्ट नेम है और लास्ट नेम का पहला करेक्टर भी कैपिटल है। ये हमारा पैटर्न है, इसके बेस पर ही हमें Regular Expression बनाना है। पैटर्न हमें मिल गया एक, पर अब जो मेन प्रॉब्लम है वो देखते हैं। सबसे पहला तो ये है कि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम कितने करेक्टर्स का होगा हमें नहीं पता, बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। किसी का नाम पाँच करेक्टर का हो सकता है फर्स्ट नेम, लास्ट नेम दस करेक्टर का, किसी का तीन करेक्टर का भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। और फर्स्ट नेम लास्ट नेम क्या होगा ये तो हमें बिल्कुल ही नहीं पता। तो आप पैटर्न कैसे बनाएंगे, ठीक है, अब ध्यान से देखना आप।
सबसे पहले तो फर्स्ट नेम का जो पहला करेक्टर है वो कैपिटल है और कुछ भी हो सकता है, तो हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर capital A hyphen capital Z देंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखें फर्स्ट नेम के जितने भी लेटर हैं वो सारे स्मॉल में हैं, ठीक है। इसमें कुछ और नेम हम जोड़ते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ जाएगा। हम यहाँ पर एम कुमार देते हैं, अनु नेगी देते हैं, ठीक है, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो फर्स्ट करेक्टर के बाद जितने भी फर्स्ट नेम के लेटर्स हैं वो सारे स्मॉल में हैं और कुछ भी हो सकते हैं ए से जेड तक, तो हम ए टू जेड यहाँ पर देते हैं स्मॉल में। अब यहाँ पर ना हमें नहीं पता कि कितने इसके लेटर होंगे किसी के फर्स्ट नेम में, हम तो इस तरीके से यहाँ पर A to Z, A to Z, A to Z ये नहीं दे सकते हैं। किसी का नेम तीन करेक्टर का हो सकता है फर्स्ट नेम, किसी का ज़्यादा का। तो इसमें ना हमारे काम आते हैं क्वांटिफायर्स, ठीक है। इसमें एक होता है प्लस। प्लस का काम क्या होता है कि जिस भी चीज़ को हम ढूंढ रहे हैं उसका कम से कम एक मैच उसे मिलना चाहिए, एक से ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं। सो अगर मैं यहाँ पर प्लस दूं तो आप देखो, और एक स्पेस दे देता हूँ, ठीक है, जिससे लास्ट नेम को भी मैच ना करे। सो आप देखो कि हमारा जो Regular Expression बना है वो सबको मैच कर रहा है एम को छोड़ के, क्योंकि एम के बाद कोई लेटर ही नहीं है। सो प्लस का काम होता है कि कम से कम एक मैच उसे मिलना चाहिए, एक से ज़्यादा कितने ही मिले, ठीक है, मतलब एक लेटर कम से कम स्मॉल में उसे मिलना चाहिए। एम के बाद नहीं है तो ये नेम इसको सर्च होके नहीं मिल रहा है। अब दूसरा क्वांटिफायर हमारे पास होता है स्टार। स्टार का क्या काम होता है कि इसको जीरो मैच मिले या जीरो से ज़्यादा, ठीक है, ये सबको फाइंड करेगा। मतलब पहला लेटर कैपिटल होगा, उसके बाद एक स्मॉल लेटर हो ना हो या कितने भी स्मॉल लेटर हो, ये वाला जो हमारा Regex बनेगा सबको मैच कर रहा है। देखो कर रहा है ना, वाह क्या मस्त चीज है ना Regex ये। हमें नहीं पता है नाम क्या है, पर पैटर्न के अकॉर्डिंग हम इसको तब भी ढूंढ पा रहे हैं। अब लास्ट नेम का अगर आप पैटर्न देखो तो सेम टाइप का ही है कि फर्स्ट लेटर कैपिटल है तो ए टू जेड दे देंगे हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, और उसके बाद कुछ अल्फ़ाबेट्स है जो कि स्मॉल में ही है, ए टू जेड कुछ भी हो सकते हैं और एक हो सकते हैं, जीरो हो सकते हैं या कितने भी हो सकते हैं। तो हम स्टार मतलब सेम टाइप का जो पैटर्न हमने दिया है फर्स्ट नेम के लिए वो ही हमने दे दिया है लास्ट नेम के लिए। आप मैच इंफॉर्मेशन में जाके देखो, सो हमारी जो Regex बनी है हर वर्ड को मैच कर पा रही है, आइडेंटिफाई कर पा रही है। ऑल राइट, यहाँ तक सब क्लियर है ना? अगर नहीं है, थोड़ा सा भी कुछ डाउट है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर कभी भी कुछ समझ ना आ रहा हो तो पूछने में शर्माना नहीं चाहिए, क्योंकि ये कहावत है ना, जिसने की शर्म उसके फूटे करम। करम हमें नहीं फुटवाने हैं, ठीक है ना? चलो वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। अब एक हमने Regex बनाई है, इसी से मिलता जुलता एक एग्जाम्पल हम VBA में करते हैं, जिससे हमारी कुछ प्रैक्टिस भी हो जाएगी। हमारे पास Excel की एक सीट है जिसमें ना हमने कुछ नेम्स लिखे हुए हैं। अब इन नेम्स में हमें क्या करना है कि इन नेम्स से फर्स्ट नेम निकाल के कॉलम बी में लिखवाना है, लास्ट नेम निकाल के कॉलम सी में लिखवाना है। तो जो भी हमारी ये स्ट्रिंग है, जितने भी नाम है, इसको कॉपी करते हैं और Regex 101 में लाके इसको पेस्ट कर देते हैं। अब जो देखो हमने पैटर्न बनाया था, इस पर हमारा वो काम नहीं कर रहा, क्योंकि क्या है ना, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बीच में यहाँ पर कोई भी स्पेस नहीं है। हमारे पैटर्न में हमने एक स्पेस डाला है। बाकी सेम है कि फर्स्ट नेम का फर्स्ट लेटर कैपिटल है, बाकी सारे लेटर स्मॉल में है। इसी तरीके से लास्ट नेम का फर्स्ट जो करेक्टर है वो कैपिटल है, बाकी जितने करेक्टर्स भी है वो स्मॉल है। तो अगर मैं अपने Regular Expression से स्पेस रिमूव कर दूं तो देखो हमारी Regex काम करने लग गई है। Regex तो हमारी बन गई, पर यहाँ पर अगर आप देखो तो मैच में ना हमें फर्स्ट नेम लास्ट नेम एक साथ ही मिल रहा है, हमें अलग-अलग चाहिए। अभी अलग-अलग कैसे करेंगे, इसके लिए ना हम इसमें ग्रुप्स बनाते हैं। सो ग्रुप बनाने के लिए कुछ नहीं करना होता। जैसे हमें फर्स्ट नेम एक साथ चाहिए तो ब्रैकेट के अंदर फर्स्ट नेम वाली Regex को डाल देंगे। आप देखो मैच वन के अंदर ग्रुप वन आया जिसमें महेंद्र आ रहा है सिर्फ, सेकंड नेम के लिए शान आ रहा है सिर्फ। सो हमारा काम हो गया। इसी तरीके से लास्ट नेम की जो Regex है उसको एक ग्रुप में डाल देंगे। सो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हमें अलग-अलग मिल गया। Regex हमारी बन गई है। अब चलते हैं VBA एडिटर में और फिर आराम से हम कोड लिखते हैं। Regex की लाइब्रेरी को आपको अपने VBA के प्रोजेक्ट में ऐड करना है, हमने पहले ही कर लिया है। तो सीधा मैक्रो हम बनाते हैं। मैक्रो का नाम लिख लेते हैं स्प्लिट नेम्स करके कुछ भी रख सकते हैं आप, ठीक है। फिर Regex के लिए एक वेरिएबल बना लेते हैं रेग एक्स के नाम से, और इसका जो टाइप रहेगा वो रेग एक्सपी रहेगा। इसका एक ऑब्जेक्ट भी बना लेते हैं जिसके लिए हम लिखेंगे सेट वेरिएबल का नाम जो कि है reg x equal to new और क्लास जो है मेरा मतलब रेग एक्सपी। एक पैटर्न हमने बनाया है जो कि सर्च कराना है Regex के लिए। पैटर्न यहाँ पर कैसे डिफाइन करेंगे, reg x dot pattern equal to double quote के अंदर जो भी हमारा पैटर्न है वो यहाँ पर दे देंगे। हमने जो पैटर्न बनाया है यहाँ से उसको कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पर लाकर कर देते हैं पेस्ट। अब जो हमारा यहाँ पर डेटा है ना वो अलग-अलग रो में है और हर रो में जो नेम है उनका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हमें निकालना है, तो लूप यहाँ पर हमें चलाना पड़ेगा। हम एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं आर नाम से इंटीजर टाइप का लूप के लिए, और लूप चलाते हैं हम for r equal to two. Second row से हमारा डेटा है, कहाँ तक चलाना है हमें, हमारी सीट वन जो है ये सीट वन के जहाँ तक डेटा है मतलब लास्ट रो जो है निकाल लेते हैं हम, इसमें डेटा है। तो उसके लिए हम sheet one dot cells rows dot count first column की लास्ट रो निकालनी है तो फर्स्ट दे देंगे dot end Excel up dot row. Next R लिख के लूप को कर देंगे बंद। अब इस लूप के अंदर जो Regex है उसको रन कराएंगे, उसको एग्जीक्यूट कराएंगे। सो, अपनी Regex का जो पैटर्न दिया है उसको एग्जीक्यूट कराने के लिए हम वेरिएबल देंगे और एक इसका जो फंक्शन है एग्जीक्यूट वो यहाँ पर यूज करेंगे। एग्जीक्यूट में जो हमारी स्ट्रिंग है जिसमें हमें कुछ ढूंढना है वो यहाँ पर देंगे। सो, वो स्ट्रिंग हमारी कहाँ से आएगी, कॉलम ए से उठ के आ रही होगी सीट वन के। तो हम यहाँ पर दे सकते हैं sheet one dot range column A row loop से आएगी डॉट वैल्यू। और ये जो हमारा एग्जीक्यूट मेथड है ना, ये एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है जिसमें ना मैच होते हैं हमारे जितने भी उसको मैच मिलते हैं। सो, इसका जो भी हमें आउटपुट मिल रहा है उसको स्टोर करने के लिए ना एक क्लास मिली है हमें मैच कलेक्शन, उसका एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं हम मैच कॉल के नाम से एज मैच कलेक्शन। और जो भी एग्जीक्यूट फंक्शन का आउटपुट आएगा उसको इस वेरिएबल में करा लेते हैं स्टोर। ठीक, ये जो हमारा मैच कलेक्शन वाला वेरिएबल है, इसमें एक से ज़्यादा वैल्यू हो सकती है, क्योंकि ये एक कलेक्शन है। तो हम क्या करते हैं, फॉर ईच लूप लगा के इसमें जितनी वैल्यू है एक एक करके गेट कर लेते हैं। एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं आइटम नेम से, इसका डेटा टाइप वेरिएंट रखते हैं क्योंकि इसमें से जो वैल्यू आएगी किस टाइप की होगी हमें नहीं पता है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं फॉर ईच आइटम इन, हमारा कलेक्शन कौन सा है, मैच कॉल। नेक्स्ट आइटम लिख के इस फॉर ईच लूप को करते हैं बंद। अब ये जो हमारा मैच कलेक्शन है, इससे जो आइटम आएगा एक एक, उसमें ना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों होंगे। सो हमें क्या करना है, फर्स्ट नेम निकाल के कॉलम बी में राइट करवाना है और लास्ट नेम निकाल के कॉलम सी में। तो हम लिखते हैं sheet one dot range, column B में क्या लिखवाना है, first name. So first name की Regex हमने पहले लिखी है, उसका ग्रुप पहले बन रहा होगा। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, आइटम, और इसमें हमने ग्रुप्स बनाए हैं ना, तो ग्रुप्स निकालने के लिए हम यूज करते हैं सब मैचेज का। ठीक है, सब मैचेस देंगे। जीरो पोजीशन पे इसकी क्या होगा हमारा फर्स्ट नेम, और इस लाइन को कॉपी करके नीचे पेस्ट करते हैं। सी कॉलम पे हमें लास्ट नेम लिखवाना है और लास्ट नेम जो होगा वो सब मैसेज में फर्स्ट पोजीशन पे होगा। ठीक है, सेव करते हैं, एक्सेल में आते हैं, इंसर्ट पे जाके एक शेप यहाँ पे ऐड करा देते हैं, इसका फॉर्मेट ये वाला कर देते हैं और रन मैक्रो के नाम से इस बटन को हम बना देते हैं। ठीक है, राइट क्लिक करके इस शेप पर जो हमने मैक्रो बनाया है वो असाइन करते हैं, सेव करते हैं। इस बटन पे क्लिक करके अपने मैक्रो को रन करें तो देखो कितनी आसानी से जितने भी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम थे हमने निकाल के कॉलम बी और सी में लिखवा दिए हैं। ऑल राइट दोस्तों, सो अब आज की टास्क के बारे में बात करते हैं। हमने ना सीट टू में कुछ नेम लिखे हुए हैं, सेम ही नेम है, इनको आपको क्या करना है, कॉलम बी में Regex लिखनी है और उसके बेसिस पे इनको ना रिवर्स कराना है कि लास्ट नेम पहले आना चाहिए और फर्स्ट नेम बाद में। ये आज की आपकी टास्क रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज हमने Regex के कुछ सिंपल पैटर्न बनाने सीखे हैं। अगली वीडियो में यहीं से आगे कंटिन्यू करेंगे और थोड़े और पैटर्न बनाने हम सीखेंगे। उम्मीद है कि हम जो भी पढ़ा रहे हैं आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाय।